मेरा नाम रमेश है। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़े बड़े पाप किए थे, लेकिन सबसे बड़ा पाप किया था कि मैं मासूम और कम उम्र के बच्चों से भीख मंगवाता था। मुझे पता था मैं बहुत गलत काम करता हूँ, लेकिन मेरे पास कोई और काम नहीं था। इस काम में मेरी अच्छी भली कमाई हो जाती थी, काली कमाई हो जाती थी। एक दिन मैं रास्ते से गुजर रहा था, मुझे एक छोटी सी बच्ची वहाँ खड़ी हुई मिली। उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। मैं लगातार रोज़ाना एक हफ्ते से उस लड़की को वहाँ उस सड़क पर खड़े हुए देखता था। आज भी मैं उस लड़की को ही देख रहा था। वो एक छोटी सी लड़की थी और इतनी ज़्यादा खूबसूरत नहीं थी, लेकिन मेरे काम में उसका कोई ना कोई काम निकल ही आता। इसीलिए मैंने उसे अपने पास बुलाया और उससे कहा कि तुम यहाँ रोज़ क्यों खड़ी होती हो। वे बच्ची कुछ नहीं बोली। फिर मैंने उससे कहा, तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं? तब भी उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने उससे कहा, तुम कहाँ से आई हो, तुम्हारा घर कहाँ पर है? लेकिन फिर भी वो लड़की कुछ नहीं बोली और फिर चुप ही खड़ी रही। शायद वे गूंगी थी, कुछ बोल नहीं सकती थी। मैंने उससे कहा कि तुम इस दुनिया में अकेली हो तो उसने हाँ का इशारा करते हुए अपना सिर हिला दिया। शायद इस दुनिया में उसका अपना कोई नहीं था। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया, क्योंकि मुझे ऐसी बच्चों को तलाश होती थी। मैं उसे अपने घर लेकर आया और उसे रात का खाना खिलाया। उसके बाद वे सुकून से सो गई। सुबह होते ही मैंने उससे कहा, जल्दी उठो और अपने काम पर लगो। मुझे ऐसा लगा कि वो मुझे अजीब सी नज़रों से देख रही है, जैसे देख तो मेरी तरफ रही है लेकिन सोच कुछ और रही है। लेकिन उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। इस बात से मुझे पक्का अंदाज़ा हो गया था कि वे बोल नहीं सकती। मुझे उस पर कोई रहम नहीं आया। मैं भी तो उसको यहाँ बैठाकर नहीं पाल सकता था। मैंने कहा कि क्या मैं तुम्हारे यहाँ मुफ्त की रोटियाँ तोड़ने के लिए लाया हूँ? ये मुझे कोई बच्चों को पालने का शौक है। मामूली सी बात है, अगर यहाँ खाना खाना है तो काम तो करना ही पड़ेगा। अगर अच्छे तरीके से काम करोगी तो मैं तुम्हें ढेर सारे पैसे दूंगा और यहाँ रहने की जगह भी मिलेगी, साथ में खाना भी मिलेगा। लेकिन याद रखना, इसी तरह की शक्ल बनाकर बाहर जाना जिस तरह से मुझे देख रही हो। उसकी आंखों में हैरान और चेहरे पर दुख था। मैंने बाकी के बच्चों को भी जगाया और कहने लगा कि सारे बच्चे उठो और काम पर लगो। दरअसल मैं छोटे बच्चों से भीख मंगवाने का काम किया करता था। मैं कोई बुरा आदमी नहीं था। उन लोगों को भी खाना खिलाता था, कपड़े भी लाकर देता था और त्योहारों पर घुमाने भी ले जाता था। वैसे भी अनाथ बच्चे थे जिसके आगे पीछे कोई भी नहीं था। मैंने उन बच्चों को कहीं से अगवा नहीं किया था। ये बच्चे मुझे इसी तरह मिले थे जैसे आज ये लड़की मिली है, जिसका नाम मीनू था। कहते हैं कि इस धंधे में बच्चों को ज़्यादा पैसे मिलते हैं, लेकिन आजकल की आवाम तो इतनी गरीब हो गई है कि बच्चों को भीख भी नहीं देती।
ये लोग अच्छी कमाई करके नहीं ला रहे थे। मैंने इन लोगों को रखने के लिए एक घर लिया हुआ था और इतने सारे बच्चों का खाना बनाना भी कोई आसान बात नहीं था। हालांकि वे अपनी मर्जी से खाना नहीं खाते थे, जितना खाना मैं उनको देता था उतना ही चुपचाप खा लेते थे, लेकिन फिर भी खाना बनाना तो पड़ता था। मेरे खर्च ज़्यादा थे और आमदनी बहुत ही कम थी। मैं काफ़ी परेशान था कि क्या होगा और किस तरह से होगा। ऐसा लगता था कि ये धंधा छोड़ना पड़ेगा, लेकिन फिर उन बच्चों को कहाँ लेकर जाता। क्या मैं उनको बेच देता, लेकिन मैं ऐसा भी नहीं करना चाहता था। मेरे सीने में भी दिल था। मेरे कोई बच्चे नहीं थे। ऐसा नहीं है कि मैं उन बच्चों को अपने बच्चे समझता था। अगर ऐसा होता तो उनसे इतना घटिया काम नहीं करवाता, लेकिन जैसा भी था बस यही मेरा कारोबार था और एक इंसान के लिए उसका कारोबार ही उसके लिए सब कुछ होता है। मैं शादी भी करना चाहता था, लेकिन कोई भी औरत किसी खाली इंसान से शादी नहीं करना चाहती। आजकल की औरतों को भी बहुत खर्चे हैं। मैं काफ़ी परेशान बैठा था। बच्चे शाम को अपनी कमाई लाकर एक डब्बे में डाल रहे थे। मुझे बार बार सिक्के गिरने की आवाज़ आ रही थी। मैं सोचता था, आजकल सिक्कों से क्या होता है, किसी को भी नोट नहीं मिलते थे। वे जब मीनू नाम की लड़की आगे बढ़ी और उसने अपना कटोरा डब्बे में उल्टा तो सिक्कों की भी आवाज़ नहीं आई। मैं दूर बैठा था और मैंने अपना सर पकड़ा हुआ था कि ये क्या हो गया, ये लड़की तो बिल्कुल ही खाली हाथ आई है, ये तो मेरा बहुत ही नुकसान करवा देगी। मैं उसके पास गया और जाकर कहने लगा, तू तो बिल्कुल ही निकम्मी निकली, तेरी शक्ल तो इतनी मासूम है कि हर कोई तुझे पैसा देने को तैयार हो जाए। कैसी भोली सी सूरत बनाई हुई है तूने, एक रुपया भी नहीं लाकर आई, शर्म आनी चाहिए तुझे। बाकी बच्चों को देख, अगर तूने इसी तरह काम किया तो मैं तेरा खाना पीना बंद कर दूंगा, फिर पड़ी रहना एक तरफ को भूखी प्यासी। मैं बाकी बच्चों को भी इसी तरह से धमकी दिया करता था ताकि वे मेरी धमकियों में आकर डर जाएं। जब मेरे पास ही खड़े एक बच्चे ने कहा, साहब जी आप इसे क्यों डांट रहे हैं, एक बार आप इसका डब्बा तो देखिए, ये तो सबसे ज़्यादा पैसे लेकर आई है। मैं उस बच्चे की बात सुनकर हैरान रह गया और फ़ौरन ही आगे बढ़कर उसके डब्बे की तरफ देखा तो उसके अंदर नोट ही नोट भरे पड़े थे जो मीनू के डब्बे से उल्टे गए थे। मैंने उसको हैरान होकर देखा और उसे कहा कि तू तो बड़ा अच्छा कमाकर आई है। ये सब देखकर मैं काफ़ी खुश हुआ। खुशी की वजह से मैंने उसके सर पर हाथ भी रखा, लेकिन वे मुझे देखकर मुस्कुराई तक नहीं। उसकी आंखों में अजीब तरीके की उदासी थी। वो बिल्कुल भी बोलती नहीं थी। ऐसा लगता था कि वे कुछ कहना चाहती है। वैसे तो वे थोड़ी बहुत इशारों इशारों में बात कर लिया करती थी और बस फटी फटी आंखों से सबको देखती रहती थी।
उसके गूंगेपन की वजह और उसकी मासूमियत देखकर ही तो मैं उसको अपने धंधे में लाना चाहता था। मैं सोचता था कि ऐसी रोनी सूरत को तो हर कोई पैसे दे देगा और शायद मेरा अंदाज़ा बिल्कुल ठीक था। मैंने बाकी बच्चों को कहा कि ये भी तो वहीं गई थी जहां तुम लोग जाते हो, फिर ये इतने सारे पैसे कमाकर लेकर कैसे आ गई और तुम लोग सिर्फ सिक्के उठाकर आ गए। सारे के सारे बच्चे सर झुका के खड़े हो गए। दो तीन दिन इसी तरह गुजर गए। मीनू मेरे पास रोज़ ढेर सारे पैसे लेकर आती थी और मैं बाकी सब बच्चों को डांटता था कि वे इतने सारे पैसे लेकर आती है तो तुम लोग को कोई पैसे क्यों नहीं देता। जिस सड़क पर सारे बच्चे जाते थे वो एक ही तो सड़क थी। वे मेन सड़क थी जहां से ज़्यादा गाड़ियां और भीड़ भाड़ गुजरती थी। उस रोड को मॉल रोड भी कहा जाता था। उस रोड पर ज़्यादातर अमीर लोग गुजरते थे, इसीलिए ज़्यादा पैसे दिया करते थे। तब मुझे एक बच्चे ने कहा कि ये तो कहीं भीख नहीं मांगती है, ये तो हमारे साथ जाती है और उसके बाद पता नहीं कहाँ गायब हो जाती है। हमें नहीं पता होता कि ये कहाँ जाती है और जब हमारे वापस आने का वक्त हो जाता है तो ये अचानक से ही वापस आ जाती है और इसके पास ढेर सारे पैसे भी होते हैं। मैं ये सुनकर हैरान रह गया। मैंने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, अगर वे भीख नहीं मांगती तो इतने सारे पैसे कहाँ से लेकर आती है? क्या अपने घर वालों के पास जाती है, उनसे लेकर आती है? लेकिन जाहिर है कि उसका इस दुनिया में कोई नहीं था। मगर जिस हालत में मुझे वे मिली थी उससे तो यही जाहिर हो रहा था कि वे अनाथ है। और जब मैंने उससे पूछा था कि तुम्हारे माँ बाप हैं, तब भी उसने मुझे इशारे से मना करते हुए ही बताया था कि उसका कोई नहीं है, वे बिल्कुल अकेली है। मुझे उस बच्चे की बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आया। मैंने सोचा कि वे झूठ बोल रहा है, शायद ऐसा इसीलिए कह रहा है क्योंकि वे मीनू जितने पैसे नहीं कमा पाता। लेकिन बात तो वाकई अजीब थी। वे बाकी बच्चों से ज़्यादा पैसे लेकर आती थी। एक दिन मैंने उससे कहा, तुम कहाँ जाती हो, तो उसने जवाब नहीं दिया। मैंने गुस्से से कहा कि जहाँ पर बाकी सब बच्चे जाते हैं तुम भी वहीं पर जाती हो ना, या फिर कहीं और जाती हो जिस जगह के बारे में किसी को पता नहीं। उसने इस बार बात के जवाब में नहीं में सर हिलाते हुए कहा। इसका मतलब था कि वे भी वहीं जाती है जहां बाकी सारे बच्चे जाते हैं। मुझे तो ऐसा लगता है ये बच्ची बोल ही नहीं पाती है, शायद इसीलिए ज़्यादा पैसे मिलते हैं। लेकिन फिर मैंने उसे दूसरे बच्चों के साथ खेलते हुए देखा। वे सुन तो सकती थी, वे इशारों में बातें भी कर सकती थी। इसका मतलब कि वे गूंगी है, लेकिन दूसरों को इशारे से अपनी बात समझा सकती है। उसको आए हुए एक हफ्ता होने वाला था और वे सबसे ज़्यादा पैसे लेकर आ रही थी। इतने पैसे तो आजकल कोई भी बच्चा लेकर नहीं आता था। इसीलिए मैं काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गया और सोचने लगा कि इसका पीछा करना चाहिए, पता तो चले कि आखिर ये करती क्या है। मैंने दिमाग में काफ़ी सारी बातें आ रही थी, ऐसे ऐसे बातें भी आ रही थी जो शायद मुझे नहीं सोचना चाहिए था, लेकिन मैं क्या कर सकता था, हमारी दुनिया तो ऐसी ही है और मैंने इससे ज़्यादा बुरी kahaniyan सुनी और देखी भी थी, इसीलिए सोच रहा था और तरह से ही सोच रहा था। मैं अगले दिन ही उसके पीछे जाने की प्लानिंग बना रहा था और जब मैंने उसके पीछे जाने की कोशिश की तो अचानक से सामने मकान ने आकर मुझे रोक लिया और उसने कहा कि तुमने तीन महीने का किराया नहीं दिया है। एक तो तुम इस तरह का काम करते हो, ऊपर से किराया में भी देरी कर देते हो। अगर मैं पुलिस को बता दिया कि यहाँ पर ये सब कुछ हो रहा है तो फिर सोच लो कि तुम्हारी क्या हालत होगी। ये बात सच है कि तुमने इन बच्चों को अगवा नहीं किया, लेकिन अगर पुलिस को बता दिया जाए कि तुम बच्चों को अगवा करते हो तो पता नहीं कितने साल तुम्हें जेल की चक्की पीसते पीसते हो जाएं। और वैसे भी पुलिस को कौन यकीन दिलाएगा कि तुम बच्चों को अगवा नहीं करते, पुलिस तो तुम्हारे ऊपर बच्चे अगवा करने का ही केस डालेगी। मैं हैरान था कि आजकल हर इंसान अपनी जगह पर शैतान बना हुआ है। अब मैं उस मकान मालिक से क्या कह सकता था। मैंने उसे कहा कि ठीक है, मेरी जेब में जितने पैसे थे मैंने उसको दे दिए और कहा कि बाकी के पैसे भी दे दूंगा, लेकिन दोबारा इस तरह की धमकी मत देना। जब उसके हाथ में पैसा थमाया तो उसका तो अंदाज ही बदल गया। उसने कहा कि रमेश भैया फिक्र मत करो, ऐसी कौन सी बात है, घर वाली ही तो बात है, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। ये कहते हुए वे चला गया। मैं मीनू के पीछे जाना चाह रहा था लेकिन जा नहीं पाया और रात को कुछ ऐसा हुआ कि मैं हैरान ही रह गया। जब उसने अपने डब्बे को उल्टा तो उसके अंदर पाँच सौ के काफ़ी सारे नोट थे। मैं तो हैरान रह गया। हैरानी इस बात की थी कि किसी भी बच्चे को इतने पैसे नहीं मिलते थे जितने मीनू लेकर आई थी। ये बच्ची गूंगी थी, मुझे लगता था कि शायद भीख देने वाले लोग भी अंधे हो गए हैं। मैंने उसे कहा कि इतने सारे पैसे तुम कहाँ से मिले, किसने दिए, तो वे चुपचाप खड़ी हुई मेरी बात सुनती रही। मैंने दोबारा उससे पूछा कि इतने सारे पैसे तुम्हें किसने दिए, कौन देता है तुम्हें इतने सारे पैसे। मैंने उसके हाथ में वे सारे पैसे रखे और कहा कि क्या तुम्हें पता है ये पैसे तुम्हें किसने दिए। उसने इशारे से गर्दन हिलाते हुए कहा नहीं, कि जैसे उसे कुछ पता ही नहीं था कि ये पैसे उसे कैसे मिले। वे डेरी सहमी हुई खड़ी रही और उसने वे सारे पैसे वापस ही डब्बे में डाल दिए। मैंने कहा कि ऐसा भी क्या करती हो, कहाँ जाती हो, अगर ऐसी कोई जगह है जहाँ पर लोग ज़्यादा पैसे देते हैं तो बाकी बच्चों को भी वहाँ ले जाओ। मैंने अपनी तसल्ली के लिए फिर उसे दोबारा पूछा कि तुम कहाँ जाती हो, कहाँ जहाँ ये बच्चे जाते हैं वहीं जाती हो ना। उसने इशारे से सर हिलाते हुए कहा हाँ। उसका मतलब था कि वे उन्हीं बच्चों के साथ जाती है, लेकिन जिस बच्चे ने मुझे उसकी खबर बताई थी वे तो अभी भी ना में ही सर हिला रहा था। मैंने उस बच्चे को अकेले में ले जाकर पूछा तो उसने मुझे बताया कि ये झूठ बोल रही है, ये कहीं और जाती है, वहाँ से इतने सारे पैसे लेकर जाती है और हमें नहीं पता कि ये कहाँ जाती है। मुझे भी यही लगता था कि मीनू झूठ बोल रही है। अब इसका एक ही तरीका था कि इसका पीछा किया जाए और अभी तो मैं इस बात पर खुश था कि मीनू ने पाँच सौ के नोट के अलावा आज टोटल पच्चीस हज़ार रुपये कमाए थे, जो मैंने मकान मालिक को दिए थे। यूँ समझो कि वे भी मेरे पास आ गए थे और कुछ पैसे बच भी गए थे। ये लड़की तो बड़े काम की थी, जो भी कर रही थी पर बहुत ज़्यादा पैसे कमा कर लेकर आ रही थी। लेकिन मुझे उसके बारे में जानना भी ज़रूरी था ताकि मुझे पता तो होता कि यहाँ कौन सा काम कर रही है। अगले दिन मैंने उसका पीछा करने का इरादा कर लिया। वे सारे बच्चों के साथ ही निकली थी, लेकिन अचानक से गायब हो गई थी। मैं भी उसका पीछा करने लगा। मैंने उसको पता नहीं लगने दिया कि मैं भी उसके पीछे हूँ। वे बस चलती ही जा रही थी, जल्द ही जा रही थी। ऐसा लगता था जैसे उसे सारे रास्ते याद हो और वे इतनी छोटी सी बच्ची बिल्कुल भी गलत रास्ते पर नहीं जा रही थी। वहाँ से वे एक खुले हुए इलाके में चली गई जहाँ आसपास के दो तीन घर थे। कुछ घरों की बैक साइड थी और कुछ घरों के मेन दरवाजे भी थे। यहाँ पर एक पेड़ भी लगा हुआ था। ये एक छोटा सा पार्क था, लेकिन इस जगह पर कोई आता जाता नहीं था क्योंकि यहाँ की हालत बहुत ही ख़राब थी। वे जाकर उस पेड़ के नीचे बैठ गई और उसने ऐसे ऐसे करतब दिखाने शुरू कर दिए कि थोड़ी देर बाद ही लोग उसको पैसे देने लगे। मैं वहाँ खड़ा हुआ दूर से ही सब कुछ देख रहा था। लोग खुद ही उसकी तरफ आ रहे थे और उसको पैसे दे रहे थे। वे आखिर क्या क्या कर रही थी, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। कभी नाचती, कभी कोई करतब दिखाती। वे क्या कर रही थी ये सब मेरी समझ से बाहर था, लेकिन लोग फिर भी खुश होकर उसे पैसे दे देकर जा रहे थे। इतनी मासूमियत से ये सब कुछ कर रही थी कि लोग उस पर फिदा होकर उसे पैसे देकर जा रहे थे। शायद जो हुनर उसके अंदर था वे बाकी बच्चों के अंदर नहीं था, इसीलिए वे और बच्चों से ज़्यादा पैसे कमाती थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वे कौन सा नाच नाच रही है और कौन से करतब दिखा रही है। मैं समझने की कोशिश कर रहा था और उसको ध्यान से देख रहा था ताकि मैं भी उससे ये सारी चीज़ें सीख जाऊँ। वे कुछ बोल नहीं रही थी, बस आंखें बंद करके जो उसके दिल में आ रहा था किए जा रही थी। उसके ये कारनामे देखकर जो भी आ रहा था खुशी से खिलखिला उठा और सभी उस पर मेहरबान होने के लिए तैयार हो जाते। वहाँ पर बहुत सारी भीड़ लग चुकी थी। लोग आते और उसके डब्बे में ढेर सारे पैसे डालकर चले जाते। फिलहाल ये लड़की जो कुछ भी कर रही थी, मैंने सोचा कि ये सब मैं भी करता हूँ और बाकी बच्चों को भी यही सिखाऊंगा ताकि वे भी इसी तरह की ढेर सारे पैसे लाने लगे। उसके बाद वो थक गई तो थोड़ी देर बाद उसने अपने डब्बे को सीने से लगाया और उसी पेड़ के नीचे लेट कर सो गई। अब मुझे पता चला कि ये क्या कर रही थी। जाहिर है जब उसके सारे पैसे बन गए थे तो उसे और ज़्यादा काम करने की क्या ज़रूरत थी, जबकि बाकी बच्चे तो सुबह नौ बजे से लेकर रात के दस बजे तक काम किए करते थे। लेकिन इसका काम तो पूरा हो गया था, इसीलिए ये महारानी यहाँ पेड़ के नीचे लेटकर आराम करने लगी। मैंने अपने दिमाग में सारी बात बैठा ली थी कि उसने क्या क्या किया, क्योंकि यही सब कुछ भी आजमाना था। बस जब मैं ये सब कुछ खुद करने जाऊँ तो मुझे सारी बातें याद रहें कि आखिर उसने ये इस पेड़ के पास क्या क्या किया था, जिसकी वजह से भीड़ उसने इम्प्रेस हो गई थी। मैंने जब ये धंधा शुरू किया था मैं कहीं आता जाता भी नहीं था, क्योंकि लोगों को अगर पता चल जाता कि उन सब के पीछे मैं हूँ तो कोई ना कोई मुझे पुलिस के हवाले करवा ही देता। अभी भी इस दुनिया में काफ़ी सारे लोग मौजूद हैं जो मुझसे कहते हैं कि तुम बहुत बुरा काम कर रहे हो, छोटे छोटे मासूम बच्चों से भीख मंगवा कर उसकी कमाई खाते हो। हाँ ठीक है, करता था मैं बुरे काम, लेकिन मैं और करता भी क्या। अपनी ज़िंदगी से बहुत तंग आ गया था। कमाई का कोई ज़रिया नहीं था मेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं था। मैं भी एक अच्छा इंसान बनना चाहता था, लेकिन बन ना सका, क्योंकि जब मेरे पेपर हो रहे थे तो मैं अपनी टीचर की गलती उसको बताई। मैंने कहा कि आप गलत कर रही हैं, आप उस बच्चे को जानवरों की तरह मार रहे हैं, ये गलत बात है। वे बच्चा है और बच्चों से गलतियाँ होती रहती हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप उसे इस तरह जानवरों की तरह पीटें। लेकिन वे टीचर तो मेरे पीछे ही पड़ गया, उसने मुझे फेल कर दिया। मैंने दोबारा से पढ़ने की कोशिश की, लेकिन वे उस टीचर ने मुझे फिर से फेल करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इस तरह मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। मेरे माँ बाप तो बचपन में ही मुझे छोड़कर चले गए थे। मेरा कोई अपना रिश्तेदार भी नहीं था जो मुझे अपने पास रख लेता। मैं बचपन से ही अकेला हो गया था, किसी ने मुझे कोई सहारा नहीं दिया। कभी मैं भी बच्चों को देखकर कहा करता था कि इतने हट्टे कट्टे होकर भीख मांगते हैं, पता नहीं इसके पीछे कौन है जो इनसे भीख मंगवाता है। और आज मैं भी उनके पीछे खड़ा हुआ एक बुरा आदमी था, लेकिन मुझे अपने किए पर कोई पछतावा नहीं था, क्योंकि मुझे भी तो ज़िंदा रहना था, वरना मैं भूखा मर जाता। मुझे शादी करने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, लेकिन मैं चाहता था अपना घर बना लूँ, थोड़ा बहुत पैसे कमा लूँ ताकि अपनी बीवी को खुश रख सकूँ, क्योंकि ये बात तो कोई भी जानता है कि औरत को खुश रखने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है और आजकल की लड़कियों को तो पैसों की ही ज़रूरत होती है। वे कहती हैं कि हमारे सारे काम पूरे हो, हमारी ज़रूरतों की सारी चीज़ें हमें वक्त पर दी जाएं, कपड़े, जूते वगैरह वगैरह। अगर आपको उनकी ज़रूरतों की चीज़ें नहीं देते तो आपका घर जहन्नुम बन जाता है। औरतों के साथ खुश तो तभी रहा जा सकता है जब हम भी औरतों को खुश रखें और इन सब के लिए मुझे पैसे चाहिए थे। मैंने कुछ पैसे जमा भी कर रखे थे। मेरा एक दोस्त भी था, वे भी इसी काम में जुड़ा हुआ था जो मैं करता था। उसने कहा कि जब तुम्हें इन बच्चों की ज़रूरत नहीं हो और तुम कोई और काम करना चाहो तो ये बच्चे मुझे दे देना। उसके पास मेरे से भी ज़्यादा बच्चे थे, लेकिन वे बड़ा ही ज़ालिम था। उन बच्चों पर बहुत जुल्म करता था, उन पर हाथ भी उठाता था, उनको ज़्यादा अच्छा खाना भी नहीं देता था और घर में काफ़ी पाबंदियाँ लगा रखी थी। वे तो रात में भी उनसे काम करवाया करता था। मैंने भी सोचा था कि मैं कोई और काम शुरू कर दूंगा और ये बच्चे उसको दे दूंगा। मुझे बच्चों के बदले में अच्छी खासी रकम मिल जाएगी। ये सब तो मेरे फ्यूचर के प्लान थे, लेकिन अभी मेरे दिमाग में उसी बच्ची के कारनामे ही घूम रहे थे। मैंने वे सब कुछ जो उसने किया अपने दिमाग में बैठा रखा था। मैंने इंटरनेट पर सर्च किया कि ये कौन सी करतब कर रही है, लेकिन इंटरनेट ने भी उसके करतब को नहीं पकड़ा और मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं सारी रात बस यही सोचता रहा। फिर इस नतीजे पर पहुंचा कि अगर उसके ऐसा करने पर लोग उसको ढेर सारे पैसे दे जाते हैं तो फिर मुझे खुद भी ये काम करना होगा। मैं अगले दिन फिर से उसका पीछा किया। इस बार मैंने लोगों पर नज़र रखी हुई थी। जो लोग उसे पैसे देकर जा रहे थे उनकी शक्ल ऐसी लग रही थी कि वे ये काम बहुत ही खुश होकर कर रहे हैं। उनको उसे पैसे देने में कोई भी दिक्कत नहीं थी। लोग तो उसे हज़ार रुपए दे देकर जा रहे थे, वरना किसी फ़कीर को भी कोई सौ या पचास रुपए से ज़्यादा देकर नहीं जाता। आजकल चलो कोई दो सौ दे देता है, ढाई सौ दे देता है, लेकिन यहाँ तो बात हज़ारों तक पहुँच चुकी थी, इसीलिए सोचने की बात तो थी। मैंने तीन चार दिन मीनू का पीछा किया और तीन चार दिन तक मैंने देखा कि ये सब कुछ क्या कर रही हो। मैं घर से इतनी बार नहीं निकलता था, लेकिन मुझे रिस्क लेना ही पड़ा क्योंकि मुझे पता करना था कि आखिर चल क्या रहा है। एक दिन मैंने उसे कहा कि आज तुम काम पर नहीं जाओगी। ये बात सुनकर वे थोड़ी परेशान हो गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए और बाकी बच्चे जाने लगे, लेकिन वे भी मेरे मना करने पर उन बच्चों के पीछे पीछे चल गई। मैंने उसको जाते हुए रोक लिया कि मैंने तुमसे मना किया है ना, आज तुम काम पर नहीं जाओगी तो फिर इन बच्चों के पीछे क्यों जा रही हो। शायद वे उन बच्चों के पीछे जाना चाहती थी। मैंने कहा, आज तुम आराम करो, अपने घर में ही बैठो, बाकी सारे बच्चे जा चुके थे। वे बड़ी बेचैनी थी, बार बार दरवाजे की तरफ देख रही थी। उसका मन कर रहा था कि वे भी उनके पीछे चली जाए। काफ़ी देर तक तो दरवाजे पर ही खड़ी रही। मैंने उससे कहा, अभी तक तुम अंदर नहीं गई हो, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, आज तुम्हें काम नहीं करना पड़ेगा। बस तुम घर के काम करना, घर को साफ करना, खाना तो वैसे भी नौकरानी बनाती है, तुम बस आराम करना। मैंने खाना बनाने के लिए एक औरत भी रखी हुई थी जो खाना बनाती थी, क्योंकि बच्चों से खाना नहीं बनता था। मेरे पास ज़्यादातर कम उम्र के बच्चे ही थे। वे मुझे फिर से हैरानी से देखने लगी और दरवाजे की तरफ इशारा करने लगी। उसका मतलब था कि वे क्या वहाँ चली जाए। मैंने उसे गुस्से से देखा और खूब डांट लगाई, तुम्हें समझ नहीं आता, तुम्हें नहीं पता कि यहाँ पर किस की हुक्म चलती है। ये मेरी मर्ज़ी के बिना कोई एक कदम ना घर के अंदर रख सकता है और ना ही घर के बाहर। जैसा मैं चाहूँ यहाँ वैसा होता है, लेकिन तुम्हें है कि बात समझ में ही नहीं आ रही है। मैं तुम्हें बहुत प्यार से समझा रहा हूँ, चुपचाप अंदर चली जाओ। मैंने कह दिया ना कि तुम आज काम पर नहीं जाओगी। वे मेरी बातों से काफ़ी डर गई थी। मैंने उसके हाथ से उसका डब्बा लेने की कोशिश की, लेकिन वे अपना डब्बा मुझे नहीं दे रही थी। मैंने उसे फिर से डांट लगाई, अगर मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हें सज़ा मिलेगी, आज खाने को भी नहीं मिलेगा, कमरे में बंद करके चला जाऊंगा। इस बात के बाद ही वे डर गई और उसने अपना डब्बा मुझे दे दिया और फिर से घर से बाहर आ गया। जहाँ पर वे जाया करती थी वहाँ जाने लगा। मैं रास्ते में सोचता हुआ जा रहा था कि वे मुझे अपना डब्बा नहीं दे रही थी और उसका मन भी बहुत उदास था कि वे आज भी काम पर जाए। देखने में तो बहुत मासूम लगती है, लेकिन उसके अंदर आजकल ज़रूरत से ज़्यादा है। वैसे भी वे जो काम करती थी उसके पीछे अकल का ही काम था, वरना बाकी बच्चे तो इस तरह का कुछ भी नहीं किया करते थे। मैं फिर से जो वे किया करती थी उन सबको याद करने की कोशिश की ताकि मैं वहाँ जाकर भूल ना जाऊँ। मैं भी उसी जगह जा रहा था जहाँ पर मीनू जा बैठा करती थी। मैंने सोच रखा था कि आज मैं भी ढेर सारे पैसे कमा कर लाऊंगा और अमीर बन जाऊंगा। इन पैसों से मेरे सर काफ़ी सारे काम हल हो जाएंगे। मैं इस जगह पर जाकर बैठ गया जहाँ पर मीनू बैठती थी, पेड़ के नीचे। पहले तो आसपास कोई भी नज़र नहीं आ रहा था, फिर मैं अचानक ही खड़ा हो गया और मैंने वहाँ काम करना शुरू कर दिया जो मीनू किया करती थी। मुझे अपने चेहरे पर थोड़ी मासूमियत भी लानी थी, क्योंकि मीनू अपने चेहरे पर बहुत मासूमियत रखती है। अब मैं अपना काम शुरू करने जा रहा था। मैंने इसी तरह अपने हाथ पैर हिलाने शुरू कर दिए जिस तरह मीनू हिलाया करती थी और अपनी आंखें बंद कर ली। मैं तो ऐसे ही नाच रहा था जैसे मीनू नाचा करती थी। मैंने अपना डब्बा ज़मीन पर रख दिया था ताकि लोग आएँ और उसमें पैसे डालकर चले जाएं और मैं लगातार अपने काम में खो गया था। अचानक ही मुझे अपने आसपास कुछ हलचल नज़र आई, लेकिन मैंने अपनी आंख नहीं खोली क्योंकि मीनू भी अपनी आंखें नहीं खोला करती थी। मुझे ऐसा लगने लगा जैसे मेरे डब्बे में कुछ पैसे डालने लगे हैं। मेरे मन ही मन खुश हो रहा था और मैं समझ गया कि लोग पैसे डालने आए हैं। मेरे दिल में बस यही था कि मैं भी यहाँ रोज़ ऐसे ही आया करूँ और खूब सारे पैसे लेकर जाया करूँगा, ताकि मेरे पास खूब सारे पैसे जमा हो जाएंगे और बाकी सारे बच्चों को भी यही काम सिखाऊंगा, वे भी ये काम करेंगे। ऐसे ही कुछ दिनों बाद मैं करोड़पति बन जाऊंगा। मेरे दिल में तो लड्डू फूट रहे थे और यही सब कुछ चल रहा था, लेकिन अचानक से मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे बहुत सारे लोग मेरे आसपास खड़े हैं, लेकिन पैसे डालकर तो उसको वहाँ से वापस चले जाना चाहिए था। वे यहाँ पर क्या कर रहे थे? फिर मैं रुक गया। जैसे ही मैंने आंखें खोली उन्होंने मुझे दबोच लिया। वे कोई और नहीं बल्कि पुलिस वाले थे। उन्होंने कहा कि बड़ी मुश्किल से तुम्हें पकड़ा है, आज तो तुम अपने बिल से बाहर निकल आए, वरना तो तुम कभी भी बाहर नहीं निकलते थे और आज तो तुम हो भी अकेले, तुम्हारे साथ तुम्हारा कोई साथी भी नहीं है, चलो अब हमारे साथ। मैं बुरी तरह घबरा गया और वो मुझे पुलिस स्टेशन ले गए। वहाँ पर जाकर मुझे ऐसी बातों के बारे में पता चला कि मैं हैरान रह गया। मेरी तो पैरों तले ज़मीन ही निकल गई थी। दरअसल ये मीनू उन्होंने ही छोड़ी हुई जासूस थी। वे गूंगी बिल्कुल भी नहीं थी। वे सब कुछ बोल सकती थी। वे तो मुझे पकड़वाने के लिए उन्होंने दाना डाला था और वे खुद ही उसे पैसे दिया करते थे। जो भी लोग मीनू को रोज़ पैसे दिया करते थे वे सब लोग पुलिस के साथ मिले हुए थे। मुझे पकड़वाने के लिए ये पूरा प्लान बनाया गया था। उन्होंने मेरी शिकायत लगा दी कि मैं बच्चों को ये सब काम करवाता रहा हूँ और यही बच्ची मुझे घेरने के लिए भेजी गई थी, क्योंकि जैसे मैंने बताया मैं अपने घर से बाहर कभी नहीं निकलता था और अगर निकलता भी था तो इस तरह से कि कोई मुझे पहचान नहीं पाता। लेकिन इस बार मैं लालच में आ गया था और अपने घर से बाहर निकल आया, वे भी अकेला। और मेरी बेवकूफ़ी ये थी कि मैं उस जगह पर बैठ गया जहां पर वे लोग मुझे बैठाना चाहते थे, क्योंकि यहाँ पर करीब सीसीटीवी कैमरे भी लगे हुए थे और पुलिस स्टेशन की बैक साइड भी थी, लेकिन मैं पहचान नहीं पाया था। मेरी आंखों के आगे तो लालच की पट्टी बंधी गई थी, इसीलिए मैं बुरी तरह से फंस चुका था। वे लड़की गूंगी नहीं थी, वे सब कुछ बोल सकती थी। मुझे उस टाइम समझ जाना चाहिए था जब वे इतनी दूर यहाँ अकेली ही आ जाया करती थी। वे लड़की बहुत चालाक थी, लेकिन उसकी मासूमियत की वजह से मैं कभी उसकी लालच का अंदाज़ा नहीं लगा पाया। मैंने सोचा था कि शायद वे यहाँ से रोज आती जाती है, इसीलिए उसको रास्ता याद होगा। लेकिन अब वे लड़की मेरे सामने खड़ी होकर मुस्कुरा रही थी। पुलिस ने सारे बच्चों को अपने हिरासत में ले लिया और उन बच्चों को उनके माँ बाप से मिलवाने की कोशिश शुरू कर चुके थे। क्योंकि मैंने झूठ बोला था कि वे बच्चे मुझे सड़कों पर मिले थे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। बस मुझे एक दो ही बच्चे सड़क पर मिले थे, बाकी सारे बच्चे मैंने अगवा किए थे और कुछ बच्चे मैंने इधर उधर से खरीदे थे। मैं बुरा इंसान था और मेरे साथ बुरा ही हुआ। मुझे पुलिस पकड़ कर ले गई और बच्चों का बयान भी रिकॉर्ड कर लिया गया। अब मेरे साथ क्या होने वाला था ये तो मैं भी नहीं जानता था, लेकिन मुझे कुछ अच्छा होने वाला नहीं था। मेरे साथ इन कामों में जितने भी लोग शामिल थे, जितने भी मेरे दोस्त थे, उन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया और उसके पास से भी बच्चे पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिए। पता चला कि वे लड़की जो कारनामे करती थी, असल में वे तो कुछ भी नहीं थे। वे लड़की उल्टा सीधा डांस किया करती थी, जिसकी वजह से मैं सोचता था कि लोग उससे इम्प्रेस होकर पैसे दे जाते हैं, लेकिन असल बात तो ये थी कि वे लड़की कुछ भी नहीं करती थी, सिर्फ मुझे बेवकूफ़ बनाने के लिए ये सब एक प्लान का हिस्सा था। ये सब कुछ मुझे बेवकूफ़ और पागल बनाने के लिए किया गया था, ताकि मैं उन लोगों की पकड़ में आ सकूँ और मैं लालच में आकर उनकी इस चाल में फंस गया। ये पता चला कि वे लड़की कोई और नहीं बल्कि एक पुलिस वाले की बेटी है। मेरा तो दिमाग ही घूम गया था। इस पुलिस वाले ने अपनी बेटी को इतना बहादुर बनाया था कि बचपन में ही उसे ऐसा काम करने के लिए भेज दिया। उसने ये भी नहीं सोचा कि उसकी बेटी की जान को खतरा भी हो सकता है। वे पुलिस वाला खुद भी एक बहादुर इंसान था, लेकिन आज उसकी लड़की की वजह से तो इतने सारे बच्चे अपने माँ बाप से मिल गए थे। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया। मैंने जेल में काफ़ी वक्त गुजारा, फिर मैंने माफ़ी की अपील की और कहा कि मैं दोबारा ये काम कभी नहीं करूँगा। मेरी ज़िंदगी के कुछ साल तो बर्बाद हो गए, लेकिन जब मैं जेल से बाहर आया तो मैंने इस तरह के काम करने से तौबा कर लिया। आज मेरा एक छोटा सा कारोबार है और मेरी बीवी भी है, लेकिन अभी तक हमारे यहाँ कोई औलाद नहीं हो रही है। मैं ऐसा कहना तो नहीं चाहता, लेकिन दिल कहता है कि शायद ईश्वर ने मुझे औलाद का सुख नहीं दे पाएंगे, क्योंकि मैंने बहुत सारे बच्चों को उनके माँ बाप से अलग किया था। उसकी सज़ा तो मुझे मिलकर ही रहेगी और मेरे ये कभी भी अपनी औलाद पैदा नहीं होगी। मैं दिन रात ईश्वर से बस यही प्रार्थना किया करता था, मैं चाहता हूँ कि मुझे भी अपनी औलाद का सुख जीते जी मिल जाए, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। हम समझते हैं कि हम चुपचाप गुनाह कर लेंगे और हमें सज़ा भी नहीं मिलेगी, मगर ऐसा कुछ नहीं है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि सज़ा अगले जन्म में मिलेगी ना, तो वहीं जाकर देखा जाएगा, लेकिन ये नहीं समझते कि कुछ पापों की सज़ा हमें इस दुनिया में मिलती है और बहुत ही बुरा मिलता है। मेरे साथ भी यही सब कुछ हुआ है। मैं अब एक बहुत अच्छा और एक ईमानदार इंसान बन गया हूँ और नफ़रत करने लगा हूँ उन लोगों से जो बेचारे छोटे मासूम बच्चे से भीख मंगवाते हैं। कभी रास्ते में चलते हुए मुझे कोई बच्चा दिख जाता है जो भीख मांग रहा होता है, मुझे उन पर बहुत तरस आता है। मैं इतना अमीर तो नहीं कि उनको अपने घर रख सकूं, लेकिन मैं उनको बड़े प्यार से एक अनाथालय में छोड़ आता हूं और वहां पर उनके लिए कभी कभार खाना या फिर छोटे मोटे तोहफे ले जाता हूं। मैंने अपने गुनाह की दिल से माफ़ी मांग ली है। बच्चे तो ईश्वर की देन होते हैं। बच्चों की असल ज़िंदगी तो उनका बचपन है, जो कि वे भी जी भर के जी लेते हैं, खेलते हैं, कूदते हैं और बड़े होने के बाद तो वही बच्चे अपनी ज़िम्मेदारी संभालने लगते हैं। फिर कहाँ वे बच्चे रहते हैं, फिर तो वे बड़े हो जाते हैं और हम और आप जैसे बन जाते हैं। बच्चे फूल की तरह नाजुक होते हैं। आप सब लोगों से गुजारिश करना चाहती हूँ कि इन फूलों को कभी मुरझाने मत देना। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।